अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहाँ जहाँ भी होंगे इस वक्त विंटर एंजॉय कर रहे होंगे। तो जी ये मेरा फ़र्स्ट एवर व्लॉग है, उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगा। कोई रिकमेंडेशन, कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। खैर जी, यहाँ पे सुबह के साढ़े आठ हो रहे हैं और हम जा रहे थे यहाँ पे एक होलसेल मार्केट है स्मिथ फील्ड के नाम से, उसको विज़िट करने, बिकॉज़ हमें फ़िश लेनी थी थोड़ी सी। तो जी जैसे ही हम यहाँ पहुँचे हमें पता चला ये तो एंट्रेंस नहीं है, ये जो एंट्रेंस है एक्चुअली ये फ़िश के लिए नहीं है बल्कि वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स के लिए। तो हमें फिर दोबारा वापस अदर साइड जाना पड़ा क्योंकि हमें किसी ने बताया कि इस साइड से नहीं, इसका जो दूसरी तरफ है उस तरफ से आप जाएंगे तो वहाँ से फ़िश वाला सेक्शन आएगा। तो जी फिर हम वापस all the way other side गए और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मिथ फील्ड मार्केट लिखा हुआ है और यहाँ से एक्चुअली फ़िश के एंट्रेंस है।
अच्छा जी, क्योंकि ये सुबह का वक्त था तो लकीली रश काफ़ी कम था और मुझे तो एक्चुअली अच्छा लगा कि यहाँ पे रश नहीं है ज़्यादा, आप इजीली शॉपिंग कर ली जाएगी। और मौसम भी काफ़ी अच्छा था, अगर आप देखें तो इट्स ऑल क्लाउडी। और वैसे जो लोग यूके में रहते हैं उन्हें पता होगा ये मौसम सर्दियों में होना आम सी बात है। ये सिर्फ देखने में अच्छा लगता है, लेकिन जब बारिश शुरू होती है तो सबको ही बुरा लगने लग जाता है। क्योंकि देखें excess of anything is bad, चाहे वो बहुत ज़्यादा बारिश हो, तपती हुई धूप हो, हद से ज़्यादा बढ़ती हुई ठंड हो, किसी भी चीज़ की ज़्यादती अच्छी नहीं लगती। और आप एक्चुअली यूके में जो लोग रहते हैं वो रिलेट कर सकेंगे कि मौसम आपको एक वक्त पे कितना डिप्रेस कर देता है, इस स्पेशली दिस विंटर सीज़न। तो खैर जी हमें पार्किंग भी आराम से मिल गई थी और हम यहाँ पे इस वेजिटेबल सेक्शन से होते हुए फ़िश सेक्शन में जा रहे थे। और यहाँ पे बिल्कुल क्लीन, स्पॉटलेस क्लीन कहते हैं ना, वो वेजिटेबल्स थी, साफ़ सुथरी, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश। अभी ये लोग सामान निकाल ही रहे थे तो मैंने कहा चलें थोड़ा बहुत आप लोगों को दिखाती चलूँ यहाँ से। ये देखिए जी फार्म फ्रेश शकरकंदियाँ, इसका तो इस सीज़न में मज़ा ही अलग है। ये देखें गाजरें, गाजरें हों मतलब गाजरों का हलवा हो एक्चुअली, गरम गरम चाय हो और नेटफ्लिक्स हो, वाह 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 वाह, इससे अच्छा क्या सीन बन सकता है। ये देखें जी फ्रेश फ्रेश टमाटोज़। वैसे यहाँ पे तो मैंने ओवरऑल जगह फ्रेश टमाटो ही देखे हैं। तो खैर जी देखिए बातें करते करते हम इस फ़िश मार्केट वाले सेक्शन में भी आ गए हैं। मुझे तो लगा था बहुत बड़ी मार्केट होगी, बड़ी कोई ह्यूज साइज़ होगा अंदर से ये वो, लेकिन जी यहाँ पे बस दो ही मार्केट शॉप्स थी। एक शॉप क्लोज थी, दूसरी शॉप चाइनीज़ की थी और वहाँ पे काफ़ी वैरायटी अवेलेबल थी to be honest. Different different type की फ़िशेस थी, प्रॉन्स थे, छोटे भी थे बड़े भी थे। जो छोटे थे वो चार मिल रहे थे पाँच पाउंड के और जो बड़े मिल रहे थे वो वन बॉक्स मिल रहा था आई थिंक फोर्टीन पाउंड का और it was around four to five K Gs रफली। और वो भी काफ़ी मतलब साइज़ भी काफ़ी अच्छा था इन प्रॉन्स का। अगर किसी को मतलब इंटरेस्ट हो, जो लोग मतलब शौक़ से खाते हैं सी फूड, उनके लिए ये जगह बेस्ट है विज़िट करने के लिए।
तो एक्चुअली हम यहाँ पे साइमन लेने आए थे। हमें था कि चलें अगर कोई और भी मिल जाए मतलब बोनलेस मिल जाए फिलेट्स वगैरह तो वो भी देख लेंगे। यहाँ पे हमें ये वाले फिलेट्स समझ आए थे, ये बोनलेस थे और काफ़ी गुड साइज़ के थे, एक में तीन तीन थे। तो हमने कहा चलें यार इसको भी कंसिडर करते हैं और साइमन भी देख लेते हैं। बाकी और भी डिफरेंट डिफरेंट थी, लेकिन आ, मुझे एक्चुअली बहुत ज़्यादा जो कांटे वाली मछली होती है मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती, पता नहीं क्यों। सबसे बड़ी वजह एक्चुअली शायद यही है उसकी कि जब आप खाने बैठो तो आप कांटे निकालते रह जाते हैं और जब तक फ़िश के खाने की बारी आती है वो ठंडी हो जाती है बेचारी। तो मुझे था यार कांटे ज़्यादा कांटे ना हो, चले एक आध सही है लेकिन ज़्यादा ना हो कांटे। तो ये फ़िश काफ़ी अच्छी थी, रीज़नेबल प्राइस में थी। और आप देख सकते हैं और भी बहुत वैरायटी अवेलेबल है यहाँ पे, अगर जो मतलब सी फूड लवर्स हैं, इट्स हेवन फॉर देम। अच्छा, अच्छी बात यहाँ ये ये थी कि यहाँ पे फिशेस डिफरेंट प्राइस अवेलेबल थी। फिफ्टीन पाउंड का भी बॉक्स था, थर्टी एट का भी था, फोर्टी थ्री का भी था, सिक्सटी का भी था। जो आपकी रेंज में इजीली फिट हो जाए वो आप बाय कर लीजिए। यहाँ ये साइमन लगी हुई सिक्सटी पाउंड की टेन के जी और टू बी ऑनेस्ट ये बहुत साफ़ सुथरी फ़िश थी। अच्छा, साइमन जो थी वो काफ़ी साफ़ सुथरी यहाँ रखी हुई थी, मतलब प्रॉपरली कट हुई थी। उसका जो हेड होता वो भी प्रॉपरली उतरा हुआ था। बस आपने इसे अगर थोड़ा बहुत स्किन को साफ़ करना हो तो ठीक है, otherwise it's ready to get marinated. यहाँ पे मेरे हस्बैंड और मैं ये डिसाइड कर रहे थे कि हम साइमन लें या फिलेट्स लें। ऑल्दो साइमन टेन के जी बहुत ज़्यादा थी, फिर हमने सोचा यार चलो थोड़ा थोड़ा हम मतलब यूज़ करते जाएंगे और फ्रीज जो यूज़ नहीं होगा उसे फ्रीज़ रखेंगे। बस हमने साइमन ली और उसके लिए उसके बाद हम फ़ौरन घर की तरफ निकले क्योंकि हमारे घर में एक्चुअली काम चल रहा है बैकयार्ड में। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको साथ साथ वो भी दिखाती रहूँगी और जब इंशाअल्लाह इवेंचुअली वो रेडी हो जाएगा तो मैं उसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। बाकी थोड़ी बहुत मैं अपडेट्स देती रहूँगी एक्चुअली हो क्या रहा है। यहाँ हम घर पहुँच गए थे और मैंने सोचा कि यार आज मैं avacadotoast बना लेती हूँ। तो मैंने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल दो एवोकाडो लिए, उन्हें मैश किया। मुझे इसका टेक्सचर बहुत चंकी भी नहीं पसंद तो बहुत स्मूथ भी नहीं पसंद, somehow in between both of them. दो मैंने ला हरी मिर्चें ली, बेल पेपर लिए, थोड़ा बहुत मतलब बहुत ज़्यादा नहीं डाला। एक टमाटो लिया और हाफ़ अनियन लिया था मैंने, उसको चॉप कर लिया था बारीक। बस यहाँ मैं एवोकाडो के मिक्सचर को वेजिटेबल के साथ मिक्स करी थी अच्छे से। उसके बाद मैं सारे मसाले डालूँगी। मसाले वही जो नॉर्मली हम घर में यूज़ करते हैं, नथिंग सो फैंसी।
अच्छा जी, मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें स्पाइसेस डाल रही हूँ। ये गार्लिक पाउडर है, आप चाहें तो डाल दें, चाहें तो स्किप कर लें, it's totally up to you. I like the taste of garlic powder, so मैंने इसलिए डाल लिया। और यहाँ मैं रफली बाकी सारे मसाले डालूँगी, लेकिन मैं आपको फिर भी बताती चलूँगी जो मतलब अप्रॉक्स उसकी क्वांटिटी है। लाइक मैंने ब्लैक पेपर लिया है हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून ही एक्चुअली गार्लिक पाउडर था। उसके बाद हाफ़ टी स्पून मैंने नमक लिया है और बल्कि हाफ़ टी स्पून से भी कम था। हम नमक इतना ज़्यादा लेते ही नहीं है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि नमक कुछ नहीं करता सिवाय इसके कि आपको ब्लड प्रेशर करे और आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन को इंक्रीज़ करे।
ऑलमोस्ट हाफ टी स्पून ही मैंने एक्चुअली क्रश रेड पेपर डाला था। आप इसे क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं एज़ पर योर टेस्ट। मुझे थोड़ा स्पाइसी पसंद है क्योंकि एवोकाडो के इटसेल्फ कोई टेस्ट होता नहीं है, तो ये स्पाइसेस डाल के ज़रा उसका फ्लेवर इन्हेंस हो जाता है। बस ये अच्छे से मिक्स करें, चाहे तो आप इसे सादा ही खा लें, लाइक टोस्ट पे लगा के खा लें, चाहे तो आप इसे एग के साथ ले लें। यहाँ मैं इसे एग के साथ लूँगी, फ्राई एग के साथ। साथ साथ चाय जब हो रही थी तो ये मेरा टोस्ट भी रेडी हो गया था। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने टो एक टोस्ट को तो टू पीसेस में कट कर लिया था और एक को रहने दिया, मैंने गलती से किया था। अगर आप मेरी जैसी मिस्टेक करना चाहते हैं तो आप कट कर लीजिएगा, वरना आप नहीं कीजिएगा। मैं ज़्यादातर मतलब टोस्ट लगाने के बाद उसको कट करती हूँ टू पीसेस में, क्योंकि ये फिलिंग थोड़ी हैवी होती है तो मुझे इसलिए कन्वीनियंट लगता है कि मैं उसको टू पीसेस में स्लाइस कर लूँ। साथ साथ मैंने एग भी फ्राई होने के लिए रख दिया था और साथ साथ मेरे टोस्ट भी हो गए थे ऑलमोस्ट। मुझे ये टोस्ट फ्राई के साथ ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आप इसे ऐसे भी ले सकते हैं चाय के साथ, just you know just like it, और आप चाहें तो फ्राई के साथ ले सकते हैं, it's totally up to you. और जनाब मेरा यहाँ पे एग भी फ्राई हो गया था। बस मैं टी का वेट करी थी कि दो तीन उबाल आ जाएं। मुझे पकी हुई चाय पसंद है, तो मेरी कोशिश थी कि ज़रा पक जाए सही से तो फिर मैं डालूँ कप में। और साथ साथ यहाँ मेरी चाय भी रेडी हो गई, देखें पकी हुई हॉट टी, प्योर देसी टी। आप में से कौन कौन इंग्लिश टी पीना पसंद करता है और कौन कौन देसी टी, मुझे ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे तो मोस्टली हमारे लोग जो हैं वो इंग्लिश टी पीते हैं, लेकिन मुझे देसी टी पसंद है बड़ी। अपनी चाय की तो बात ही अलग है ना, पकी हुई चाय। और ये एक्चुअली आदत मुझे मेरे शौहर से पड़ी है। शादी के बाद वो इतनी चाय को पकाते थे कि अब मुझे ऐसी ही चाय पसंद है, गाढ़ी गाढ़ी, मतलब पतली पतली चाय नहीं पी जाती। और यहाँ जी हमारा breakfast भी रेडी हो गया है। अच्छा, हमारे ये breakfast और बच्चों के लिए हमने पैन केक बनाए थे। बच्चों ने पैन केक तो क्योंकि बेशक छुट्टियाँ वो अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं। यहाँ हम बस टेस्को से थोड़ी सी शॉपिंग करने आए थे क्योंकि आजकल बच्चों की वेकेशन चल रही हैं तो उन्हें कुछ ना कुछ चाहिए होता है हर वक्त खाने के लिए। तो कुछ स्नैक्स की शॉपिंग की हमने। बस आप ये जो देख रहे हैं कुछ ये जो आइसक्रीम वगैरह है, कुछ हमारे बच्चों के लिए, कुछ हमारे लिए। <laughs> अच्छा, एक्चुअली बेटे ने तो मैग्नम पसंद की थी, ये जो बड़ी वाली है ओप्पो आइसक्रीम, ये मेरे और मेरे हस्बैंड के लिए थी। आई नो इस वक्त बहुत हार्श वेदर है हमारे यहाँ, बट सम टाइम इस मौसम में आइसक्रीम बड़ी अच्छी लगती है। तो बस हमने बस ये बच्चे ने बेटे ने ली थी तो मैंने कहा चलो हम भी ले लेते हैं, अच्छी लगती है कभी कभी रात में अगर आप कभी एक दो स्कूप ले लें तो।
टेस्को से शॉपिंग की, फिर मेरे हस्बैंड को कुछ सामान लेना था बाहर के लिए, वो मज़दूरों के साथ चले गए थे और मैंने बच्चों के साथ थोड़ी देर प्ले किया। कुछ उन्होंने आपस में प्ले किया, कुछ उन्होंने मेरे साथ प्ले किया, तो उनका टाइम गुजर गया, वरना बच्चों का वेकेशंस में टाइम नहीं गुजरता टू बी ऑनेस्ट। मेरे बच्चे को तो, बड़े वाले को तो स्कूल इतना पसंद है, वो कहता है कि मैं स्कूल में ही रहूँ तो ज़्यादा अच्छा है। खैर, ये शाम के वक्त की रिकॉर्डिंग हुई। इस वक्त मैं साथ साथ किचन समेट रही थी और जो शॉपिंग की थी शाम में उसको मैं सॉर्ट आउट कर रही थी। शॉपिंग करना एक अलग कहानी है, उसको लगाना, उस सामान को अरेंज करना, उसको एक, उसको लेके एक अलग कहानी होती है। और ज़्यादातर मैं और मेरे हस्बैंड एक दूसरे को कहते हैं प्लीज़ आप लगा दो, प्लीज़ आप लगा दो, <laughs> क्योंकि सामान अरेंज करना, फिर हमारा छोटा वाला जो बेटा है वो बच्चा जो एक एक अगर सामान अरेंज ना हो तब तक वो उसमें से निकाल के लाता रहता है शॉपर में से, मम्मा ए ए ए ए। तो मुझे था कि यार बस उसको अरेंज कर देते सबको अब सामान को। बच्चे डैडी के साथ थे तो वो वहाँ पे बिज़ी थे, तो मैंने इसी सब मैनेज कर लिया था यहाँ पे। उसके बाद मुझे एक्चुअली बर्तन धोने थे और हमारा प्लान था कि मैं जल्दी से किचन समेटूँ और मैं और मेरे हस्बैंड फिर कोई बैठ के मूवी देखें नेटफ्लिक्स पे।
अच्छा, मोस्ट ऑफ द टाइम वैसे मेरा ये होता है कि मैं सुबह से लेकर शाम तक के बर्तन डिश वॉशर में लगा देती हूँ और सोने से पहले लगाती हूँ, ताकि जब मैं सुबह उठूँ तो किचन तो मैं साफ़ करके सोती हूँ, तो बर्तन भी मुझे धुले मिल जाते हैं। ये मेरे लिए ईजी रहता है मैनेज करना ऐसे, क्योंकि हम फैमिली स्मॉल है तो ज़्यादा बर्तन होते ही नहीं है पूरे दिन के। अक्सर नाश्ते के बर्तन मैं उस वक्त धो लेती हूँ, नहीं धोती तो फिर वो डिश वॉशर में चले ही जाते हैं।
तो खैर जी, मैं बता रही थी मूवी का, तो हमने उस रात हमने एक्चुअली दो दिन पुरानी वीडियो है, तो हमने रात में स्क्रीम मूवी देखी थी। That was horror thriller movie. जो थ्रिलर मूवीज़ हैं एक्चुअली उनको देखने का बड़ा मज़ा आता है, मतलब एंड तक एंड तक आप गैस ही करते रहते हैं कि क्या होने वाला है। सो, काफ़ी अच्छी मूवी है, अगर जो लोग पसंद करते हैं वो ज़रूर सर्च कीजिएगा नेटफ्लिक्स पे। इसकी आई थिंक पांच डिफरेंट आ चुकी हैं अब तक पार्ट या अब सीक्वल्स कह लें। तो हमने पहला देखा था और अब चौथा देखेंगे क्योंकि ये दो ही अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पे इस वक्त। तो यहाँ खैर मैं बर्तन कोशिश कर रही थी जल्दी जल्दी धुल जाएँ। बर्तन धोने के बाद मैंने फ़िश का मसाला लगा के भी रखना था जो मैं सुबह में लेके आई थी। तो मैं मतलब मेरी कोशिश होती है कि यार क्योंकि बच्चे मेरे छोटे हैं तो बच्चों के साथ पता है आपको बहुत मुश्किल होता है मैनेज करना। कभी कभी तो बच्चे इतना तंग करते हैं, इतने क्रैंकी होते हैं कि आप दाल भी उबलने नहीं रख सकते, कि जब बच्चे अपने आई पे आते हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते सिवाय इसके कि आप उनको हैंडल करें। जिनके बच्चे छोटे हो मेरी बात से ज़रूर रिलेट कर सकेंगे, स्पेशली हेयर इन यूके और जितनी भी आप लगा लीजिए वेस्ट कंट्रीज़ हैं, मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ हैं, जहाँ पे कोई हेल्पिंग हैंड्स अवेलेबल नहीं है। तो या तो आप टेक अवे पे डिपेंडेंट होते हैं या तो आप अपने जो प्री प्रिपेयर्ड आपने जो रखा होता है रेडी रेडीमेड मील उस पर होते हैं। लाइक मैंने हमेशा कोशिश होती है घर में कबाब बना के रख लूँ, टिक्के बना के रख लूँ, मसाला लगा के आई मीन फ़िश बना के रख लूँ। तो यार खैर यहाँ मैंने फ़िश को मसाला भी लगा के रख लिया था। ये मैंने पाँच छः पैकेट बनाए थे, तो मुझे था कि यार दो चार दिन चल जाए ना।
एक्चुअली मैंने ये काफ़ी बड़े बड़े पीसेस थे फ़िश के, तो मैंने हर पैकेट में टू लार्ज साइज़ पीसेस रखे थे। और मत, मेरे बेटा एक्चुअली शौक से खाता नहीं है फ़िश, तो अगर वो खाता भी है तो मतलब मेरे से शेयर कर लेता है फिर वो। ये काफ़ी बड़े बड़े पीसेस किए हुए थे मैंने, जो मैंने जब मैं फ्राई करूँगी तो हो सकता है इसको टू पीसेस में डिवाइड करूँ कि अच्छे से उस वक्त फ्राई हो जाए। शैलो फ्राई करूँगी लेकिन मतलब अंदर तक सेक अच्छे से पहुँच जाए। तो बस ये ये रख करने के बाद मैंने बस सब कुछ वाइंड अप किया, किचन साफ़ किया और मैं जाके बस ये देखिए मैं दिखा भी रही हूँ बल्कि कि यहाँ पे कितने बड़े बड़े पीसेस हैं ये। एक्चुअली मैंने ये मैंने जब मसाला डाला तो ये पाउचेस पाउचेस इतने गंदे हो गए थे कि मुझे इनको दोबारा से टिश्यू से साफ़ करना पड़ा। अच्छा जी, बस यहाँ मैं काउंटर साफ़ करी थी, फ़िश मैंने मैरिनेट होने के लिए रख दी थी और ये फ़िश मैंने होममेड मसाले से बनाई थी, जो कि मैं पिछले पाँच छः सालों से बस यही मसाला यूज़ करी जो मैं ख़ुद बनाती हूँ। और इस फ़िश को खा के जो मज़ा आता है, वाह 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 वाह। खैर अगर आप में से किसी को इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे ज़रूर बताइएगा, इंशाल्लाह मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप लोग के साथ। And by this time I was totally flat, I was like यार बस अब मैं कॉफ़ी का कप लूँ और टीवी देखूँ बैठ के सुकून से, चिल करूँ अब मैं। सो जी this was it for the day. यहाँ आज का मेरा व्लॉग ख़त्म होता है। I hope आप लोग को अच्छा लगा हो। अगर आपको प्लीज़ अच्छा लगा हो तो do subscribe, do like and do leave your comment below. इंशाअल्लाह ताला I will make more unique content for you, जिससे आप लोग रिलेट कर सकें, जिससे मैं कुछ आपसे अपनी टिप्स शेयर कर सकूं और आप मुझे कुछ सिखा सकें। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।